वीडियो पर जाने से पहले आप सभी लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी है। अगर आप राजस्थान से जुड़ी हुई किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो राजस्थान का आर्ट एंड कल्चर आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण टॉपिक है। यहाँ से हर एग्जाम में काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसकी तैयारी को और अधिक मजबूत बनाने के लिए हम राजस्थान की राज पेनोरमा नामक किताब से काफ़ी जो महत्वपूर्ण प्रश्न है उनकी एक सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं, जिसमें आप सभी लोगों को टॉपिक वाइज सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को अलग अलग एग्जाम्स में जो पूछे गए हैं और जिनके पूछे जाने की संभावनाएँ बन रही है उन सभी को रखा है, तो इससे जरूर देखिएगा। और आप लोगों की कोई राय है तो कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा। इसका फ़ायदा उठाने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel education plus job पर। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि जब से Normalisation की खबर आई है कि आप लोगों की वैकेंसी के अंदर Normalisation होने वाला है, उसके बाद में तमाम जो यूट्यूबर्स हैं उन्होंने अपने अपने तरीके से Normalisation का मेथड आप लोगों के सामने रख दिया है कि किस प्रकार से आप लोगों का जो Normalisation होगा, कौन सी शिफ्ट को क्या फ़ायदा होगा, उसके बारे में आप सभी लोगों को बता दिया। इस वीडियो में थोड़ी सी बात उन लोगों के बारे में करेंगे जिन्होंने अपने आधे ज्ञान की वजह से आप सभी लोगों को मूर्ख बना दिया है। आप लोगों के सामने पहले कट ऑफ की टेंशन थी, उसके बाद में Normalisation की टेंशन, और अब एक एक्यूरेसी के नाम की नई टेंशन भी आप सभी लोगों के सामने आ गई है। तो उसके बारे में थोड़ी सी बात करेंगे कि किस प्रकार से आप लोगों के Normalisation होने की संभावनाएं हैं, कौन सी शिफ्ट ऐसी है जिसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलने की चांसेस बन रहे हैं कि उनको थोड़ा फ़ायदा इस Normalisation से मिल सकता है। और लास्ट में आप लोगों की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे कि Normalisation जो है आप लोगों की कट ऑफ को किस प्रकार से प्रभावित करने वाला है। आप लोगों से एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आप लोग इस वीडियो को पूरा देख लेते हो तो आप लोगों को किसी प्रकार की कोई भी दूसरी कट ऑफ से रिलेटेड वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तो आप लोग इतना विश्वास कर सकते हैं और इस वीडियो को देख सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि जैसे ही Normalisation के मेथड की बात आती है तो Normalisation तीन प्रकार से किया जाता है। एक जो एसएससी रेलवे करती है, बहुत सारी शिफ्टें उन, क्योंकि उनके एग्जाम्स के अंदर होती है, 20 से 30 शिफ्टों में उनके एग्जाम जो है वो खत्म होते हैं। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है रेलवे एनटीपीसी के अंदर इसी प्रकार से जो है वो काम हुआ है। उसके बाद में बैंकिंग के अंदर Normalisation होता है, उसकी प्रक्रिया बिल्कुल ही अलग रहती है। बैंकिंग के Normalisation की प्रक्रिया अलग तरीके से होती है। एक होता है शिफ्ट के अकॉर्डिंग, जहाँ पर मिनिमम शिफ्ट होती है 2, 4 या 6 शिफ्टों तक जिनके पेपर हो जाते हैं, वहाँ पर शिफ्ट के अकॉर्डिंग आप लोगों का Normalisation देखा जाता है, पेपर के लेवल के हिसाब से किस प्रकार से आप लोगों का पेपर का लेवल रहा है, क्योंकि जिस हिसाब से आप लोगों के पास जितनी कम शिफ्टें होगी तो उससे पेपर के लेवल का पता करना आसान रह जाएगा, किस प्रकार से क्या है कि किस किस पेपर का लेवल किस प्रकार से था, तो उसको समझना थोड़ा आसान हो जाता है। तो वो अकॉर्डिंग टू शिफ्ट के हिसाब से आप लोगों के Normalisation होता है। बैंकिंग और जो रेलवे और एसएससी और रेलवे जो Normalisation करती है उसका उन्होंने अपना एक मेथड बना रखा है, जिसके हिसाब से टोटल एक एवरेज बैठा लिया जाता है सभी शिफ्टों का कि इस शिफ्ट के जो कितने टॉपर्स थे उनका क्या एवरेज था और जो मिनिमम जो क्राइटेरिया आ रहा है अंकों का वो कितना आ रहा है, उसके हिसाब से बाद में जो सामान्यीकरण है अंकों का वो किया जाता है। बैंकिंग के अंदर जो प्रोसेस है वो थोड़ा सा अलग रहता है। इसके अंदर आप लोगों की एक्यूरेसी भी डिपेंड करती है कि आप लोगों ने जो क्वेश्चन अटेंड किए हैं उसके अंदर कितने आप लोगों के सही है और कितने रॉन्ग क्वेश्चन आप लोगों ने अटेंड किए हैं। जो जहाँ पर जो सबसे कम रॉन्ग क्वेश्चन अटेंड करता है उसके ये बहुत अच्छे चांस होते हैं कि और उसके जो नंबर भी अच्छे बेशक अच्छे आ रहे होंगे और उसके जो रॉन्ग क्वेश्चन अटेम्प्ट है वो भी कम होंगे। तो ये उम्मीद की जाती है बैंकिंग में कि उसके Normalisation में सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिल, देखने को मिलता है।
अब बात कर लेते हैं अपने पटवारी के अंदर। तो पटवारी के अंदर आप सभी लोगों को पता है कि जो Normalisation होने वाला है, आप सभी लोगों को नहीं पता है, आप लोग अलग अलग बहकावे में आ रहे हैं Normalisation को लेकर। काफ़ी ऐसे सर हैं जिन्होंने अपने, मैं आप लोगों को यूट्यूब के बारे में बता तो नहीं सकता हूँ ऐसे कि किसी के बारे में कि वो चैनल वाला या फिर वो सर ऐसे, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं किसी ने अपने कास्ट के हिसाब से दो तीन यूट्यूब पर चैनल बना रहे हैं पटवारी के लिए, वो वीडियो भी चढ़ाते हैं, अपनी कास्ट के नाम के ऊपर उन्होंने चैनल का नाम रख रखा है। और आप लोगों को उसके अंदर पटवारी के अंदर एक्यूरेसी के बारे में वो आप लोगों को बता रहे हैं कि पटवारी के अंदर आप लोग, अगर आप लोगों की एक्यूरेसी है तभी आप लोगों को Normalisation का फ़ायदा होगा। बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला है। आप लोगों की शिफ्ट के जो पेपर था उसी के ऊपर आप लोगों को डिपेंड करने वाला है कि आप लोगों का पेपर कितना हार्ड था और कितना सरल था। शिफ्ट के हिसाब से आप लोगों का जो है इस बार Normalisation होने वाला है इसके अंदर, तो उसका आप लोग ध्यान रखिएगा। आप लोगों को किसी तरह प्रकार के कोई भी बहकावे में आने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप लोगों की शिफ्ट का ईजी था पेपर तो निश्चित तौर पर आप लोगों को कोई फ़ायदा नहीं होगा, ना कोई नुकसान होगा। नुकसान बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। उसी वीडियो के अंदर जिस वीडियो की मैं बात कर रहा हूँ यूट्यूब चैनल की, उसमें उन्होंने बताया था, मैंने भी वो वीडियो पूरी देखी थी, वो उसके अंदर इस चीज़ के बारे में बता रहे थे कि अगर आप लोगों के नंबर ज़्यादा है और Normalisation में आप लोगों का पेपर इजी आ जाता है तो आप लोगों के जो नंबर है उनको कम किए जाने की संभावनाएं हैं। मैं आप लोगों को आज बता रहा हूं, अगर Normalisation के बाद में कोई भी एक भी स्टूडेंट ऐसा मिल जाए कि सर मेरे नंबर कम हो गए हैं, क्योंकि वो तो सारा का सारा फॉर्मेट उसके अंदर आएगा जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा कि आप लोगों के जो रो मार्क्स थे वो कितने थे और नॉर्मलाइज होने के बाद में आप लोगों के कितने नंबर हो गए। तो अगर आप लोगों के किसी के नंबर कम हो जाए तो मेरी गारंटी है कि आप लोगों के किसी भी के नंबर कम नहीं होने वाले हैं। आप लोग ये लिख के ले लीजिएगा चीज़। आप लोग जिनके भी नंबर ज़्यादा बन रहे हैं वो बहुत ही अच्छी तरीके से सिक्योर है, उनको किसी प्रकार की कोई भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। फ़ायदा सिर्फ उन्हीं को होने की पूरी संभावनाएं हैं जिनका पेपर थोड़ा हार्ड था और उनके नंबर जो है वो दूसरों के बनिस्बत थोड़े कम आ रहे हैं। तो उम्मीद की जा रही है कि आठ से दस नंबर तक उनके बिल्कुल बढ़ने की संभावनाएं हैं। अगर आप लोगों को कोई कहता है कि एक या दो नंबर, तो मैं कह रहा हूँ आप लोगों से आठ से दस नंबर तक इस पेपर के अंदर जो है वो नंबर बढ़ सकते हैं। एक चीज़ मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, शायद ये गलत हो सकती है या सही हो सकती है, मेरे को नहीं पता है, लेकिन ये देख के अच्छा भी बहुत लगा, क्योंकि अगर आप लोगों को कोई मिसगाइड कर रहा है, आप लोगों को कोई गलत जानकारी दे रहा है, तो आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग वहाँ कमेंट बॉक्स के अंदर जाके कमेंट करें और उनको बताएं कि आप लोग जो है इसके अंदर इस प्रकार की गलतियाँ कर रहे हैं। ये कुछ एक कमेंट है जो मैंने उन लोगों की वीडियो से ही चुराए हैं, आप लोग ऐसे कह सकते हैं। तो ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। देखिए जैसे कि ये कमेंट है देवेंद्र क्या देवी सिंह जी सिसोदिया ने ये किया है कि इतना तो मैं भी जानता हूँ कि रॉन्ग अटेम्प्ट का कोई लेना देना नहीं है। बिल्कुल रॉन्ग अटेम्प्ट का कोई लेना देना नहीं है पटवारी के अंदर। एक मान के चलिए कि जिसकी प्रिपरेशन नहीं थी, है ना, उसने अस्सी क्वेश्चन अटेंड किए, सत्तर क्वेश्चन अटेंड किए, अस्सी क्वेश्चन अटेंड किए, उसके अस्सी के अस्सी क्वेश्चन सही हो गए। तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि उसके एक्यूरेसी के हिसाब से उसके एक सौ साठ से आप लोग दो सौ दस नंबर कर दोगे, क्योंकि उसकी एक्यूरेसी तो हंड्रेड परसेंट है, क्वेश्चन भी उसने कम अटेम्प्ट किए हैं। तो इसका मतलब ये नहीं होता है जहाँ शिफ्ट कम होती है वहाँ आप लोगों के पेपर के लेवल को देखते हुए ही आप लोगों के जो है वो नंबर बढ़ाए या घटाए घटाए नहीं जाते हैं, बढ़ाए ही जाते हैं। In normalisation negative questions are not considered. आप लोगों के Normalisation में नेगेटिव क्वेश्चन बिल्कुल इन्होंने सही कहा है प्रमोद जी ने कि किसी प्रकार से कोई भी कंसिडर्ड नहीं करेगा आप लोगों के जो नेगेटिव क्वेश्चन होंगे।
और भी काफ़ी सारे हैं। Wrong information accuracy doesn't matter in this, SSC exam में ज़्यादा शिफ्ट होती है तो मैटर करती है। बिल्कुल इन्होंने सही कहा है, इसके अंदर एक्यूरेसी कोई भी मैटर नहीं करेगी, एक्यूरेसी कोई मैटर नहीं है इसमें, स्टूडेंट को कंफ्यूज कर रहे हो, दिस इज़ टोटली रॉन्ग। अगर Normalisation एक्यूरेसी के बेस पर करना था तो एग्जाम से पहले बता देते। इन्होंने बहुत सही बात बताई है कि अगर उनको Normalisation एक्यूरेसी के हिसाब से करना होता तो वो एग्जाम से पहले ही इसके बारे में नोटिफाई कर देते कि आप लोगों की जो शिफ्ट हो रही है उसके अंदर आप लोगों का Normalisation करने वाला है। यहाँ पर एक्यूरेसी बेस्ड पर, शिफ्ट बेस्ड पर होगा Normalisation. हाँ बिल्कुल, यहाँ पर उन्होंने बिल्कुल सही बात बोली है कि शिफ्ट के हिसाब से ही यहाँ पर जो है Normalisation होने वाला है, ना कि एक्यूरेसी के हिसाब से। एक चीज़ मैं आप लोगों को और बता दूँ, जब ये सारी Normalisation की बातें चल रही थी तो हरिप्रसाद जी शर्मा ने, जो बोर्ड के अध्यक्ष है, उन्होंने ये बताया था कि जो भी शिफ्ट होगी हार्ड, यानी कि जो भी शिफ्ट सबसे हार्ड होएगी उसी के Normalisation के अंदर नंबर बढ़ेंगे। ये चीज़ मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, लेकिन हरिप्रसाद जी शर्मा ने क्या बताया था कि हम Normalisation तभी करेंगे जब किसी एक शिफ्ट के जब किसी एक शिफ्ट के अन्य शिफ्टों की तुलना में नंबर ज़्यादा बन जाएंगे, उनको लगेगा कि किसी जो मैक्सिमम कैंडिडेट है वो किसी एक शिफ्ट से ही निकल कर आ रहे हैं, तब वो Normalisation करेंगे। और अब उनको अगर Normalisation करना पड़ रहा है तो इसका सीधा सा मतलब यही है कि किसी एक शिफ्ट के, वो कौन सी शिफ्ट है आप लोग कमेंट के अंदर तो बिल्कुल भी संभव नहीं है इस चीज़ को देखना, बोर्ड खुद ही डिसाइड करेगा इस चीज़ को, क्योंकि जिस भी बंदे का आप लोग ये देखोगे तो वो तेईस वाला ये कहेगा कि चौबीस वाले के मैक्सिमम नंबर बन रहे हैं, तेईस की फर्स्ट शिफ्ट वाला कहेगा सेकंड वाले के सबसे ज़्यादा नंबर बन रहे हैं, तो अपनी शिफ्ट वाला का तो कोई बताता ही नहीं है। अगर मैंने एक पोल भी करवाया था जिस पोल का मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को दिखाने का कोई तात्पर्य है, हालांकि उसमें काफ़ी वोट किए गए थे। मैंने उनमें पूछा था कि कौन सी शिफ्ट सबसे हार्ड थी, तो चौबीस तारीख को सबसे ज़्यादा वोटिंग हुई थी, उसके अंदर की चौबीस तारीख की जो शिफ्ट थी वो सबसे हार्ड थी। लेकिन मैं इसकी सत्यता या फिर इसका कोई सेंस निकलता है इस चीज़ को मैं नहीं मानता हूँ, क्योंकि जो भी बंदा उस पोल को देखेगा वो यही बताएगा कि जो मेरी शिफ्ट थी वो सबसे हार्ड शिफ्ट थी। तो पता नहीं मैंने क्यों पोल करवाया था, लेकिन आप सभी लोगों ने वोट किया उसके लिए धन्यवाद। लेकिन इसकी कोई सत्यता या प्रामाणिकता देखने को नहीं मिलती है इसके अंदर। आगे चलें उससे पहले मैं आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत की जाती है, जो भी आंकड़े आप लोगों के लिए लाए जाते हैं, पूरा एनालिसिस किया जाता है, उसके लिए काफ़ी मेहनत की जाती है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए फिर से वही सवाल है कि सबसे ज़्यादा कौन सी शिफ्ट वाले हैं जिनको सबसे ज़्यादा इसके अंदर फ़ायदा होने वाला है। देखिए तेईस तारीख की जो मैं अब आप लोगों को अगर ये चाहते ही हो मेरे से कि मैं आप लोगों को बिल्कुल ईमानदारी से और जो है वो उस हिसाब से बता दूं, तो मैं आप लोगों को इस स्लाइड की बजाय इस स्लाइड पे आप लोगों को बताऊंगा कि किसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, लेकिन कौन सी शिफ्ट को सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा इसके अंदर शिफ्ट के बारे में बताएंगे और कौन सी किसको सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा इसके अंदर, दोनों के अंदर अपन जो मिक्स बात करने वाले हैं आप लोग समझ जाएंगे मेरी बात को। तो कौन सी शिफ्ट में सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ फाइनली जो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है वो रख रहा हूँ, आप लोगों की क्या राय है वो आप लोग कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं। देखिए अपन मैंने चारों पेपर देखे हैं, कई ज्ञानी ऐसे भी आएंगे जो ये कहेंगे कि आप लोगों को किसी पेपर का कोई जो है वो नहीं पता था, आप लोग 23 वाला सेकंड की पारी का देख के आइए, 23 का फर्स्ट का देख के आइए, 24 का भी देखिए, आप लोग 24 की सेकंड का देखिए, उसके अंदर इंग्लिश का जो इनपुट आउटपुट के आए थे वो कितने हार्ड क्वेश्चन थे, तो ये सारी चीज़ें हैं। उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मैं जितने भी कमेंट देखे हैं, जो भी चीज़ है, एक चीज़ तो निकल कर सामने आ रही है कि सबसे ज़्यादा नंबर जो बन रहे हैं वो 24 तारीख सेकंड शिफ्ट के जो है वो 24 तारीख सेकंड शिफ्ट के सबसे ज़्यादा नंबर बन रहे हैं। वहाँ से कैंडिडेट इतने निकल कर आ रहे हैं जिनके नंबर एक एवरेज स्कोर से थोड़े से उनके नंबर ज़्यादा आ रहे हैं। लेकिन एक चीज़ और आई है 24 तारीख वाले के अंदर कि इन सभी पेपरों से अगर कंपेयर करें, कभी कई लोगों का ऐसा ऑब्जेक्शन है कि इन सभी लोगों से पेपरों से कंपेयर करें तो ऑब्जेक्शन जो है वो सबसे ज़्यादा 24 तारीख वाले में लगे हैं। तो ऑब्जेक्शन लगना और पेपर का हार्ड होना दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। ऑब्जेक्शन सरकार जो है अपने फ़ायदे के लिए आप लोगों से ऑब्जेक्शन लगवा रही है। जो क्वेश्चन सही है, सही होने के बावजूद भी उसका आंसर की के अंदर गलत आंसर दिया हुआ है, आप लोग ऑब्जेक्शन लगाएंगे। ऑब्जेक्शन ऐसा तो है नहीं कि आप लोगों से फ्री में लगवाया गया था, आप लोगों से फीस ली गई ऑब्जेक्शन की। तो 4 क्वेश्चन गलत कर दिए जानबूझ के सरकार ने, तो आप उनके अगर ऑब्जेक्शन लगा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो क्वेश्चन हार्ड था। अगर आप लोगों का वो क्वेश्चन ऑब्जेक्शन में सही हो जाता है तो आप लोगों को उसके नंबर मिलने वाले हैं। आप लोग छोड़ के भी आए हैं उसके तो भी आप लोगों के उसके नंबर मिलने वाले हैं अगर बोर्ड ने उसका गलत आंसर माना है तो। ये मान के चलिए, क्योंकि जो क्वेश्चन की ऑब्जेक्शन के ऊपर आएगा और वहाँ पर अगर क्वेश्चन डिलीट होता है तब तो आप लोगों के नंबर मिलेंगे। अगर आप लोगों को क्वेश्चन आ ही नहीं रहा था तो वो उसकी तो बात ही दूसरी हो जाती है। लेकिन आप लोगों ने ऑब्जेक्शन लगाया है, इसका मतलब ये है कि आप लोग वहाँ सही करके आए थे और उन्होंने गलत मान लिया है, तो वो तो आप लोगों को नंबर मिल जाएंगे ऑब्जेक्शन के बाद में। तो उसके अंदर सिंपल और हार्ड वाली चीज़ तो रही नहीं, लेकिन ये मानने वाली बात है कि हाँ, इनपुट और आउटपुट के जो क्वेश्चन थे वो काफ़ी हार्ड थे 24 तारीख की शिफ्ट के अंदर, और जो इंग्लिश का पैराग्राफ था वो यहाँ पे थोड़ा ईजी था। बात कर लेते हैं 24 तारीख की फर्स्ट शिफ्ट की और 23 तारीख की सेकंड शिफ्ट की। ये शिफ्ट काफ़ी आसान थी दोनों शिफ्टें। अगर अपन बात करें तो 23 तारीख की जो सेकंड शिफ्ट थी थोड़ी सी हार्ड इसको मान सकते हैं, नॉर्मलाइज नॉर्मल ही मैं मानूंगा इसको, बिल्कुल नॉर्मल थी। ये भी बिल्कुल नॉर्मल थी, ये ईजी थी, नॉर्मल से भी ईजी थी। हालांकि काफ़ी लोग जो है मेरे से एग्री नहीं करेंगे, लेकिन मैं आप लोगों को बता दूं ये शिफ्ट सबसे इजी अगर कोई शिफ्ट थी तो 23 तारीख की फर्स्ट शिफ्ट जो थी सबसे इजी थी। बहुत से लोग ऐसे आएंगे जो बताएंगे कि हमें तो पेपर, पेपर का पैटर्न ही मालूम नहीं था। ये सबसे घटिया जो रीज़न इसके अंदर दिया जा रहा है वो यही दिया जा रहा है कि 24 तारीख वालों को अगर सबसे ज़्यादा फ़ायदा हुआ है तो उनको पेपर का पैटर्न पता था। मैंने भी एक अपने कमेंट बॉक्स के अंदर किसी से मैं इस बात को लेकर काफ़ी लंबी चेट चली, हालांकि मेरे को इतना नहीं करनी चाहिए थी चेट, लेकिन फिर भी मैंने पता नहीं क्यों उनसे करी कि वो इस चीज़ का ये बहाना दे रहे थे कि उनको पेपर का पैटर्न पता चल गया। 2 से 4 क्वेश्चन उनके जो है वो रिपीट हो गए, एक भी क्वेश्चन हूबहू रिपीट नहीं हुआ था। आप लोग ये कह सकते हैं कि उस टॉपिक के अंदर से क्वेश्चन आ गया था, उसी से रिलेटेड चीज़ पूछ ली गई थी, लेकिन क्वेश्चन रिपीट हुआ था, या आप लोग बिल्कुल नहीं कह सकते हैं कोई भी क्वेश्चन रिपीट नहीं हुआ था। दूसरी बात, तो ये चीज़ अपन ने कर ली। 24 तारीख की जो सेकंड शिफ्ट थी, फाइनल शिफ्ट थी, उसका जो इनपुट आउटपुट वाला था वो थोड़ा सा उसको हार्ड मान सकते हैं। रीजनिंग के एक दो सवाल भी उसके अंदर हार्ड थे, बिल्कुल इस बात को अपन मान सकते हैं। आर्ट एंड कल्चर भी थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का था। तो यानी कि अगर शिफ्ट की बात करें कि कौन सी शिफ्ट हार्ड थी या कौन सी शिफ्ट ईजी थी, तो मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ कि ये शिफ्ट सबसे ईजी थी। फर्स्ट जो शिफ्ट थी उसके क्वेश्चन जो है थे वो काफ़ी एकदम बेसिक क्वेश्चन पूछे गए थे। हालांकि उसमें नंबर कम बनने का, लोगों का नंबर कम बनने का एकमात्र कारण यही है कि वहाँ पर अधिकतर गर्ल्स थी। मैं बार बार अपनी वीडियो के अंदर बोल रहा हूँ, मेरी हर वीडियो के अंदर आप लोग कमेंट देखेंगे तो बहुत से गर्ल्स ऐसी हैं जिनके 210 से भी प्लस नंबर बन रहे हैं। मेरी बात का मतलब ये नहीं कि गर्ल्स के नंबर कम आ रहे हैं, लेकिन अगर एक एवरेज स्कोर की बात करें कि एक एवरेज स्कोर क्या था, तो एवरेज स्कोर के अंदर जो फर्स्ट शिफ्ट थी वो कम रह गई क्योंकि वहाँ पर गर्ल्स की संख्या ज़्यादा थी। तो गर्ल्स की संख्या ज़्यादा होने के कारण उनका एवरेज स्कोर कम रह जाएगा। और ईजी की अगर देखें तो सबसे ज़्यादा ईजी जो थी वो फर्स्ट शिफ्ट ईजी थी। सेकेंड शिफ्ट की बात करते हैं तो ये नॉर्मल थी, ईजी भी नहीं थी, हार्ड भी नहीं थी, बिल्कुल नॉर्मल थी आप लोगों के लिए। जो फर्स्ट शिफ्ट थी चौबीस अक्टूबर की, ये भी इजी से नॉर्मल थी, इजी से नॉर्मल थी। और जो ये थी ये नॉर्मल थी, है ना, यानी कि हार्ड तो कोई नहीं थी, ऐसी शिफ्ट थी जो वो हार्ड थी। फ़ायदे वाली बात अगर अपन करें कि कौन सी शिफ्ट को फ़ायदा मिल सकता है, तो वो मैं फिर बता रहा हूँ कि बोर्ड के ऊपर डिपेंड करता है, बोर्ड कौन से पेपर को हार्ड मानता है कौन से सिंपल। अगर आप लोग अलग अलग चैनल्स पर इस चीज़ को ढूंढते हुए चल रहे हैं कि कौन सा पेपर हार्ड था, तो मैं आप लोगों को एक चीज़ बिल्कुल कन्फर्म बता सकता हूँ, कोई भी आप लोगों को ये जानकारी नहीं दे पाएगा कि कौन सा पेपर हार्ड था या कौन सा सरल था, क्योंकि किसी के पास किसी प्रकार का कोई डाटा नहीं है ना अभी तक, कौन से किस हिसाब से पेपर के अंदर बैठे थे, किस किसको क्या फ़ायदा होगा ये आप लोगों को कोई भी नहीं बता सकता है। लेकिन सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको होगा, अगर अपन एक चीज़ मान के चले तो ये देखने को मिलेगा कि जिसके भी कम नंबर आ रहे हैं ना, जिनके भी जिन्होंने अच्छी तैयारी करी थी, जिनके किसी ना किसी कारण की वजह से उनके नंबर कम आ रहे हैं पेपर में मान लीजिए, या फिर किसी और कारण से थोड़े बहुत भी कम नंबर रह रहे हैं। मान लीजिए हमने एग्जांपल के तौर पे आप लोगों को बता रहा हूँ कि अगर जनरल की कट ऑफ हमने 208 प्लस बताई थी और अगर किसी के 205 है, हमने ये एक्सपेक्टेड बताई थी, मान लीजिएगा कि यही कट ऑफ अगर फाइनल कट ऑफ रह गई, रह जाती बिना Normalisation के, तो 205 वाले को काफ़ी नुकसान हो जाता। ये बंदा जो है ये ना तो वेटिंग के अंदर आ सकता था और ना ही इसका डीवी के अंदर आ सकता था। अगर डीवी के अंदर नहीं आता तो वेटिंग के अंदर कैसे आता, वो तो एक ही बात होगी। तो इस बंदे को सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है Normalisation के अंदर। ये पूरी उम्मीद है कि अगर ये थोड़ी बहुत भी उसी शिफ्ट के अंदर आ गया या फिर एक ऐसी शिफ्ट के अंदर आ गया जिसमें कम नंबर बढ़ रहे हैं, तो ये 205 से बढ़कर 208 तक जा सकता है। और पटवारी की भर्ती में मैं आप लोगों को बार बार बता रहा हूँ, जो बंदा भी जो बंदा भी पास हो गया डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, जिसका भी नंबर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पटवारी की भर्ती के अंदर आ गया, जिसने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो बंदा पटवारी की भर्ती के अंदर घुस गया है, उसके सिलेक्शन होने के चांस 90% तक बन जाएंगे। क्योंकि जब वेटिंग लिस्ट आएगी इसकी, तो ऐसे मान के चलिए कि आप लोगों की लगभग 2000 सीटें खाली हो जाएगी इसके अंदर से, क्योंकि रीट और एसआई बहुत ही ज़्यादा प्रभावित करेगी। हालांकि अभी आप लोगों के रिजल्ट को प्रभावित नहीं करने वाले हैं रीट और एसआई, क्योंकि इन दोनों से ही पहले आप लोगों के रिजल्ट आने की पूरी पूरी संभावना है। लेकिन जब आप लोगों की वेटिंग आएगी तब आप लोगों को इसका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है और तभी बच्चों को Normalisation का सबसे ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा।
तो जो बंदे एकदम किनारे पर है, जिनके पाँच छः सात नंबर तक की गुंजाइश थी कि वो अगर इतने नंबर और आते, दो चार क्वेश्चन उनके सही हो जाते तो वो कट ऑफ में आ सकते थे, तो उनके लिए बहुत अच्छा मौका है। अब वो सीधे जो है कट ऑफ के अंदर आने की पूरी पूरी संभावना अपनी रखते हैं। कट ऑफ पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस चीज़ को मैं लगभग क्लियर कर चुका हूँ पिछली स्लाइड में। कट ऑफ पर वैसे कट ऑफ उतनी ही जाएगी, समझिएगा इस चीज़ को। पिछली जो मैंने कट ऑफ की वीडियो बनाई थी उसके अंदर सभी ने कहा कि आप तो धीरे धीरे नीचे आते जा रहे हैं। बिल्कुल मैं नीचे नहीं आता जा रहा हूँ, मैं रो मार्क्स को लेकर ही आप लोगों को कट ऑफ बता रहा था। जो आप लोगों के अभी नंबर बन रहे हैं उन्हीं के आधार पर मैं कट ऑफ बता रहा था, ना कि Normalisation होने के बाद में आप लोगों की क्या कट ऑफ रहेगी वो मैं नहीं बता रहा था। अब अगर रो मार्क्स के हिसाब से बताऊँ, इसको एग्जाम्पल लेके चले और इसको एग्जाम्पल लेके चले, तो जो मैंने पिछली बार अगर जनरल की कट ऑफ बताई थी आप लोगों को दो सौ आठ, तो ये बिना Normalisation की थी। अब मैं बता रहा हूँ कि अब जिसके भी Normalisation होने के बाद में जिसके भी दो सौ पाँच थे उसके बढ़े चार नंबर, उसके चार नंबर बढ़े ना और दो सौ नौ हो गए, यानी वो इस क्राइटेरिया के अंदर आने लग गया दो सौ आठ वाले में। तो अब मैं कट ऑफ बताऊंगा तो मैं ऐसे थोड़ी बताऊंगा कि कितने नंबर बढ़े हैं उसके, वो तो बोर्ड की जिम्मेदारी है बढ़ाने की। लेकिन मैं इतना आप लोगों को बता सकता हूं कि जिस भी बंदे के दो सौ पाँच थे पहले, जिस भी बंदे के दो सौ पाँच थे पहले, अब वो कट ऑफ के अंदर आ रहा है। तो अब जो कट ऑफ बनेगी उसके अंदर मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि जो जनरल है वो दो सौ पाँच प्लस वाला आसानी से सेलेक्ट हो सकता है। तो ये कट ऑफ कम नहीं हुई है, यहाँ पर जो एक क्राइटेरिया था वो थोड़ा सा खिसक गया है। उस बंदे को Normalisation के अंदर फायदा होने वाला है दो सौ पाँच वाले को, तो वो बढ़ के दो सौ नौ दस तक भी पहुंच सकता है, क्योंकि उसकी शिफ्ट पर डिपेंड करेगा, वो बोर्ड पर डिपेंड करेगा कि उसके कितने नंबर बढ़ने वाले हैं। मैंने ये एक एग्जाम्पल लेकर आप लोगों को बात समझाई है। सबसे ज़्यादा और बड़ा सवाल जो इस बार पूछा जा रहा है कि कितना गुना अभ्यर्थियों को जो है इसके अंदर पास किया जाएगा, तो पूरी पूरी संभावनाएं हैं। Normalisation के पहले यही उम्मीद की जा रही थी कि उतने ही बच्चों को बुलाया जाएगा जिनसे कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाए और कुछ बच्चों की वेटिंग लिस्ट के अंदर बच जाए, यानी कि डेढ़ गुना का अनुमान पहले लगाया जा रहा था कि डेढ़ गुना बच्चों को इसके अंदर बुलाया जाने वाला है। लेकिन अब पूरी पूरी संभावना है कि आप लोगों को कम से कम दो गुना बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। ये भी एक कारण है कि आप लोगों की जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी सड़क के नीचे आ रही है, एक दो नंबर का फर्क बिल्कुल पड़ेगा, क्योंकि अगर आधा गुना बच्चे भी ज़्यादा बुलाए जाते हैं तो उसके अंदर बहुत फ़र्क आप लोगों के लिए पड़ने वाला है। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान के रखिए चलिएगा कि एक दो नंबर का जो फ़र्क है कट ऑफ के अंदर जो आ रहा है वो उसका यही कारण है कि अब आप लोगों को दो गुना बुलाए जाने की पूरी पूरी संभावनाएं है Normalisation होने के बाद में। फाइनल कट ऑफ क्या रह सकती है उसको लेकर हमने वीडियो बना दिया है, आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अंदर उसकी जो लिंक है उसको देख सकते हैं और उसके बाद में आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके अलावा भी मैं अगर आप लोगों ने इतनी वीडियो देखी है तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो इस वीडियो के अंदर कट ऑफ है उसके बारे में बात कर लेते हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आप बिना सब्सक्राइब करके बिल्कुल मत जाइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। देखिए क्या कट ऑफ रह सकती है जनरल की अगर बात करें, Normalisation हो जाएगा उससे कोई मतलब नहीं है। मैं रो मार्क्स की आप लोगों की बात कर रहा हूँ, जो आप लोगों के रो मार्क्स जो अभी आप लोगों के हाथ में जो आप लोगों की मार्कशीट तो नहीं कह सकते, जो आप लोगों के आंसर किए जिससे आप लोगों ने मिलाए हैं उसके हिसाब से अगर आप लोगों के दो सौ पाँच नंबर बन रहे हैं अगर आप लोगों के 205 नंबर बन रहे हैं तो आप लोग निश्चित तौर पर जनरल कैटेगरी से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अपने आप को तैयार रख सकते हैं। आप लोगों के नंबर आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। फीमेल कैंडिडेट 185 से प्लस आप लोगों के नंबर आने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो मेल कैंडिडेट 198 और फीमेल 190 168 के ऊपर आप लोगों का नंबर अच्छे से आ सकता है। एमबीसी की बात करें तो 190 मेल कैंडिडेट और फीमेल कैंडिडेट 170 पर आप लोगों का नंबर आराम से आ जाएगा। अब बात कर लेते हैं ओबीसी की। ओबीसी को लेकर तो क्या माहौल बना है इस बार, ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि अगर आप लोगों के 205 नंबर है, 205 नंबर है आप लोगों के, तो आप लोगों को कोई भी नहीं रोक सकता है। लेकिन अगर आप लोगों के 202 से ज़्यादा नंबर बन रहे हैं अभी, अगर आप लोग अभी मिलाने बैठेंगे अपने पेपर को और आप लोगों के 202 से प्लस नंबर बन रहे हैं, तो आप लोग निश्चित तौर पर अपने जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनको तैयार रखिए। आप लोगों को बुलाए जाने की पूरी पूरी संभावनाएं हैं। मैं आप लोगों को एक चीज़ बता रहा हूँ आज, फीमेल कैंडिडेट 180 प्लस वालों का आसानी से नंबर आ जाएगा। एसटी की बात करें तो 175 मेल कैंडिडेट 150 प्लस फीमेल कैंडिडेट। एससी की बात करें तो 180 मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 के ऊपर आप लोगों का आसानी से सिलेक्शन हो जाएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। एक बार फिर से कहना चाहूँगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर किए बिना आप लोगों को नहीं जाना है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।